मोती लाल नहरू एक वकील भारतिय राष्ट कॉंग्रेस के सक्रिय नेता थे इसके साथ वे आजाद भारत के पहले प्रधान मंत्री पंडित जवाहर लाल नहरू के पिता जी भी थे Hello Everyone, मेरा नाम हिंतीश पांडे और ये एक personality वीडियो की सीरीज है इसमें हर एक personality पे मैं आपको बताऊंगा ये बहुत ही एक informative वीडियो होने वाली है लेकिन इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले I request everyone कि आप इस चैनल को सब्क्राइब करें और वीडियो को like and comment करें आप इस चैनल पे UPSC related subjects को भी पढ़ सकते हैं जिनके playlist हम लोगों ने बनाया है ये सारा content free of cost है जो भी serious UPSC aspirants है वो वाइस सर को contact कर सकते हैं on whatsapp 7200-681-675 test series and foundational videos के लिए early life मोती लाल नहरू का जन 6 मई 1861 को आगरा भारत में हुआ उनके पिता का नाम गंगाधर नहरू था तथा माता का नाम जीवरानी था उन्होंने पश्चमी ढंकी सीक्षा प्राप्त की थी उन्होंने इलाहाबाद के मेओर केंद्रिय महाविद्याले में से बीये किया लेकिन अंतिम परिक्षा नहीं दे पाए बाद में उन्होंने कैंब्रिज से बार एट लौ की उपाधी ली और अंग्रेजी नियालेओं में अधिवक्ता के रूप में कारे प्रारंब किया मोतिलाल नहरू की पत्नी का नाम स्वर्यू प्राणी था स्वर्यू प्राणी ने एक पूत्र को जरम दिया जिसका नाम जवाहर लाल नहरू रखा गया जिन्हें आगे चलकर आजाद भारत के पहले प्रधान मंत्री बनने का सम्मान प्राप्त हुआ उनकी बड़ी बेटी का नाम विजय लक्ष्मी था जो आगे चलकर विजय लक्ष्मी पंडित के नाम से प्रसिद्ध हुई और उनकी छोटी बेटी का नाम क्रिश्ना था मोतिलाल नहरू फैमिली 1883 में मोतिलाल जी के वकील की परिक्षा उतिर्ण की तीन साल बाद वे अलाहा बार चले गए और वहां अपने भाई नंदलाल द्वारा इस्थापित संस्था से अभ्यास करने लगे अगले साल 1887 में 42 साल की उम्र में उनके भाई की मृत्ति हो गई वे अपने पीछे पांच बेटे और दो बेटियों का बड़ा परिवार छोड़कर चले गए महज 25 साल की उम्र में ही उनके कंधे के उपर बड़े परिवार की जिम्मदारी आ गई पॉलिटिकल लाइफ लौ की सीख्चा प्राप्त करने के बाद मोती लाल जी ने वकालत शुरू की लेकिन काफी संगर्षों के बाद उन्हें वकालत में सफलता प्राप्त हुई 1909 में वे ब्रिटेन की प्रीवी काउंसिल में सम्मिलित हुए उसके बाद उन्हें कई बार यूरोप जाने का अवसर प्राप्त हुआ 1910 में मोती लाल जी विधान सभा चुनाओं के लिए खड़े हुए और उन्होंने यह पहला चुनाओं लड़ा गांधी जी के कहने पर वे राजनीती में शक्रिये सहभाग लेने लगे थे पांच फरिवरी 1919 को उन्होंने एक नया धैनिक समचार पत्र इंडिपेंडेंट प्रकाशित किया जो काफी लोग प्रिये साबित हुआ था मोतिलाल जी ने दो बार कॉंग्रेस पार्टी के अध्यक्ष की रूप में कारे किया एक बार अमरित्सर में वर्ष 1919 में और दूसरी बार कलकत्ता में वर्ष 1928 में 13 अप्रिल 1919 को जालिया वाला भाग हत्याकांड की भयानक घटना को देख मोतिलाल जी का खून खौल उठा इसके बाद उन्होंने अपनी वकालत को हमेशा के लिए छोड़ दिया और देश को सेवा देने लगे इस घटना की जाच करने के लिए ब्रिटिश सरकार तयार थी लेकिन कॉंग्रेस ने इसका विरूद किया था मोतिलाल जी भी चाहते थे कि इसकी जाच की जानी चाहिए इसलिए उन्होंने खुद की जाच समीती बनाई जिसमें मोतिलाल जी गांधी जी तथा चितरंजन राज सामिल थे जाच में ब्रिटिश शरकार की सच्चाई सामने आ चुकी थी तब से मोतिलाल जी ने मन में ब्रिटिश ब्रिटिशों के विरुद द्वेश पैदा हुआ उन्होंने विदेशी वस्तूओं का बहिस्कार किया तथा गांधी जी की राह पर चलने लगे सन 1919 से सन 1929 तक दश वर्स तक इन्होंने कॉंग्रिस का अध्यक्ष पद समाला 1927 में साइमन कमिशन की इन्युक्ती के बाद इन्हें पहली बार आजाद भारत के संविधान का प्रारूप बनाने के लिए कहा गया बाद में वे स्वराज पार्टी से जुड़ गए और इसके लिए कारे किया स्वराज पार्टी में इन्हें सचीव का तथा कुछ समय बाद अध्यक्ष का पद प्राप्त हुआ डेथ वर्ष 1930 में जेल में इनका स्वास्त बिगरता चला जा रहा था इसके चलते 1931 में इन्हें जेल से रियाह कर दिया गया लेकिन इनके स्वास में कोई सुधार नहीं हुआ दौरान 6 परवरी 1931 को लखनाव में इनका देहान थो गया मोतिलाल नहरू की मृत्यू पर राष्टपती महात्मा गांधी ने कहा था कि यह चिता नहीं राष्ट का हवन कुंड है और यग में डाली हुई यह महान आहुती है तो यह थी मोतिलाल नहरू जी की जीवनी आशा करते हैं कि आपको यह वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो इसलिए इस वीडियो को लाइक कीजिए कॉमेंट कीजिए शेयर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जय हिंद जय भारत